Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 8th of September 2021. तो गाइज आज है तारीख 8 सितंबर 2021 और है वेडनेसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे, एक बार देख लेते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स का डिस्कशन करना है हम लोग को आज के इस वीडियो में। आज हम लोग सबसे पहले आर्टिकल में चर्चा करेंगे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक की, वो है कार्बी एंग्लोंग एग्रीमेंट। तो ये एग्रीमेंट काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है, अभी हाल ही में ये कार्बी एंग्लो एग्रीमेंट हुआ है। तो इस एग्रीमेंट के अंदर क्या क्या डिस्कशन किया गया, इसके पीछे का रीज़न क्या है, असम के बारे में आपको बहुत सारी चीज़ें जानने को मिलने वाली हैं। तो आर्टिकल बहुत ज़बरदस्त है जीएस पेपर टू पॉलिटी के पर्सपेक्टिव से। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, ये जो वीडियो है Daily Current Affairs का, ये डेली बेसिस पर मॉर्निंग में पाँच बजे अपलोड हो जाता है और ये वीडियो आपके यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। तो आप लोग चाहो तो साथ ही साथ अपने नोट्स वगैरह प्रिपेयर कर सकते हो। आज के हम लोग सेकंड आर्टिकल में बात करेंगे कि क्लाइमेट चेंज का इंपैक्ट आने वाले टाइम पर बहुत बुरा पड़ने वाला है एल नीनो और ला नीना के ऊपर। तो इस वीडियो में आप जानोगे एल नीनो ला नीना क्या होता है, काफ़ी आसान शब्दों में मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। साथ ही साथ यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करेंगे क्यों ये आर्टिकल में चर्चा है, क्या इंपैक्ट पड़ेगा क्लाइमेट चेंज का इन दोनों ही चीज़ों के ऊपर। ये आर्टिकल आपका यूपीएससी जीएस पेपर वन ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। देन उसके बाद थर्ड आर्टिकल में भी आपको एक नई चीज़ जानने को मिलेगी, वो है रैप्टर स्पीशी। तो रैप्टर स्पीशी क्या होती है, जो कि आज के टाइम पर काफ़ी हद तक खतरे में आप जानने को मिलेगी आपको रैप्टर स्पीशी के बारे में बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। ठीक है, यूनिक आर्टिकल है, इसी वजह से इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से। उसके बाद फोर्थ आर्टिकल में हम डिस्कशन करेंगे ट्यूबरकुलोसिस को लेकर। ट्यूबरकुलोसिस को लेकर एक वैक्सीन के बारे में चर्चा हो रही है, बीसीजी वैक्सीन काफ़ी हद तक इफेक्टिव है। मैं सारी चीज़ें क्लियर करूंगा, ट्यूबरकुलोसिस क्या है, प्लस ये क्यों चर्चा में है और बीसीजी वैक्सीन क्या है, इसका क्या असर है इसके ऊपर, ये सारी चीज़ें हम लोग कनेक्ट करने वाले हैं। ये आर्टिकल आपका जीएस पेपर टू हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाने वाला है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में हम डिस्कशन करेंगे इंडिया और क्रोएशिया के रिलेशंस के बारे में। यह आर्टिकल आपका GS paper two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो अभी यहाँ पर चर्चा में है, अब यहाँ पर आपके सबको मीटिंग हुई है इंडिया और क्रोएशिया दोनों के बीच में। उस मीटिंग के अंदर क्या क्या डिस्कशन हुआ, कैसे हम लोग अपने रिलेशंस को और ज़्यादा बेहतरीन बना पाएंगे, उसके बारे में हम जानेंगे। देन उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में हम लोग बात करेंगे ईट राइट स्टेशन सर्टिफिकेशन के बारे में। तो अभी एक सर्टिफिकेशन दिया गया है एक स्टेशन को, वो कौन सा स्टेशन है डिस्कशन होगा। टोटल कितने स्टेशन है भारत के अंदर जिनको ईट राइट स्टेशन सर्टिफिकेशन मिला है, इस सर्टिफिकेशन के अंदर क्या क्या बोला गया है, इससे क्या फायदे हैं, ये सारी चीज़ हम लोग डिस्कस करेंगे। आर्टिकल अगेन हेल्थ के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। देन उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में हम बात करेंगे अकाउंट एग्रीगेटर सिस्टम के बारे में। तो ये अकाउंट एग्रीगेटर सिस्टम क्या होता है इसको हम लोग समझेंगे। यहाँ पर बैंक्स ने मिलकर कोशिश करी है कि इन्फॉर्मेशन को आपस में शेयर करेंगे, लेकिन वो इन्फॉर्मेशन कस्टमर के कंसेंट के ऊपर शेयर किया जाएगा, जब तक कस्टमर परमिशन नहीं देगा तब तक उसको शेयर नहीं किया जाएगा। तो ये क्या है ओवरऑल सिस्टम, इसको समझेंगे। आर्टिकल इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। एट द लास्ट हम बात करने वाले हैं सिम्बेक्स एक्सरसाइज के बारे में। तो कौन सी कंट्री के साथ ये सिम्बेक्स करवाई जाती है, प्लस इससे क्या फ़ायदे होने वाले हैं, और भी बहुत सारी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आपको जानने को मिलेगी जो कि प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो गाइस बढ़ते हैं आगे। अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोग को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और यह है मेरी Instagram ID Deepak Yadav education, यहाँ पर जाकर मुझे फॉलो कर लेना। अपनी जितनी भी क्वेरीज है मुझसे आप लोग पूछ सकते हो। बाय the way दोनों ही चीज़ों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ आप लोगों से ये भी कहना चाहूँगा, यहाँ तक पहुँच चुके हो तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दो। आपके एक लाइक से बहुत मोटिवेशन मिलता है, बहुत सपोर्ट मिलता है, प्लस वीडियो बहुत सारे लोगों तक पहुंचता भी है और बहुत सारे लोग यहाँ पर डेली बेसिस पर पसंद भी करते हैं। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और यहाँ पर देख पाओगे कि आप लोगों को कोई भी इसका चार्ज नहीं देना है, मतलब एक सेकंड भी नहीं लगने वाला है वीडियो को लाइक करने में, तो आप लाइक करके अपने सपोर्ट दिखा सकते हो। ना वो फटाफट रिवीजन कर लेते हैं। तो आपको मालूम होगा हम लोग डेली बेसिस पर क्या करते हैं, अपने जो करंट करंट अफेयर होता है उनको तो कवर करते ही हैं, साथ ही साथ जो पिछला पिछले दिन का करंट अफेयर होता है उनका रिवीजन भी करते हैं। तो जैसे कल हमने क्या क्या डिस्कशन किया था, वर्चुअल कोर्ट के बारे में चर्चा की थी। जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं वो वर्चुअल कोर्ट के सॉफ्टवेयर को लेकर काफ़ी अनहैप्पी रहे। तो हमने डिस्कशन किया था वर्चुअल कोर्ट क्या होते हैं। वर्चुअल कोर्ट को ई कोर्ट भी बोला जाता है। आज के टाइम पर केसेस की सुनवाई पूरी तरह से ऑनलाइन हो रही है, तो जो ऑनलाइन बेसिस पर आ चुके हैं उनको हम लोगों ने वर्चुअल कोर्ट बोला है। इस वर्चुअल कोर्ट के रिगार्डिंग क्या क्या प्रॉब्लम्स फेस करने को मिलती हैं, क्या चैलेंजेस होते हैं, ये ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना आप लोग। साथ ही साथ इसके रिगार्डिंग क्या बेनिफिट्स हैं वो भी नीचे कमेंट सेक्शन में बताना, यानी वर्चुअल कोर्ट के क्या प्रॉब्लम्स और बेनिफिट्स दोनों ही चीज़ें नीचे कमेंट सेक्शन में बतानी है। कल मैंने डिटेल में डिस्कशन किया था। उसके बाद कल हमने एक साइंस एंड टेक का आर्टिकल डिस्कस किया था ब्लू स्ट्रगलर स्टार के बारे में। तो अभी जो हमारे इंडियन रिसर्चर हैं उन्होंने देखा ब्लू स्ट्रगलर स्टार फॉर्म हुआ है और इसके फॉर्म होने के बहुत सारे कारण हैं, जैसे कि एक लंबा ये ट्रैवल करता है, ठीक है, जो आपने देखा होगा सितारे, सफ़ेद सफ़ेद सितारे होते हैं, उनके बीच में एक छोटे छोटे ब्लू स्टार भी देखने को मिलते हैं। तो ये जो ब्लू स्ट्रगलर स्टार है कैसे फॉर्म होते हैं, या तो बड़े बड़े दो सितारे आपस में कोलाइड हो जाते हैं, कोलिशन की वजह से बन जाता है तीसरा, या फिर दो से ज़्यादा स्टार जब आपस में कोलाइड होते हैं उसके बाद ये ब्लू स्टार बन जाता है, क्योंकि ब्लू स्टार का साइज़ बिगर होता है, थोड़ा सा बड़ा भी होता है। तो हम लोगों ने डिस्कशन किया था इसके फॉर्मेशन के ऊपर। उसके बाद कल हमने एक आर्टिकल डिस्कस किया था जो भितरकनिका नेशनल पार्क है उसके अंदर काफ़ी हद तक खतरा देखने को मिला है, क्योंकि वहाँ पर जो एक तरीके से पानी है रिवर्स का, उन पानी को इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया गया, मतलब फ्रेश वाटर का ये इस्तेमाल कर रहे हैं और यहाँ पर फ्रेश वाटर की कमी होने की वजह से यहाँ पर जो रिवर्स है उनके अंदर बहुत ज़्यादा दिक्कतें देखने को मिल रही हैं। तो क्वेश्चन ये है भितरकनिका नेशनल पार्क कहाँ पर पाया जाता है, नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। दूसरा इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्वेश्चन ये है भितरकनिका नेशनल पार्क में से इन इस पार्क में कौन सा जानवर है जो कि सबसे ज़्यादा पाया जाता है, मतलब कि नेशनल पार्क कौन से जानवर के लिए सबसे ज़्यादा फेमस है। ओके, उसके बाद कल हमने डिस्कशन किया था बेलर सी टर्टल अवार्ड के बारे में। तो ये अवार्ड अभी एक व्यक्ति को दिया गया है, नाम बताना ज़रूर। और तीन स्पीशी क्या करा था उस व्यक्ति ने, उस व्यक्ति ने क्या करा, तीन प्रजाति थी इन टर्टल की, एक तरीके से इन कछुओं की, उनको बचाया है। तो वो तीन प्रजातियाँ कौन सी थी वो भी हमने कल डिस्कस किया था, नीचे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर टाइप करना। उसके बाद कल हमने बात की थी इंडिया और यूएस के ट्रेड इश्यूज़ को लेकर। तो भारत और यूएस के बीच में व्यापार को लेकर काफ़ी यहाँ पर इशू चल रहा है, दिक्कतें चल रही हैं।
फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर, ठीक है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट इतना ज़्यादा देखने को मिलेगा नहीं इंडिया और यूएस के बीच में। तो आपसे मैं यहाँ पर क्वेश्चन ये पूछना चाहूँगा कि जो ये जीएसपी होता है, ये जीएसपी क्या है, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। कल मैंने आपको डिटेल में समझाया था। उसके बाद एट द लास्ट हमने डिस्कशन किया था कि दुनिया भर जो है वो आज के टाइम पर सबसे ज़्यादा परेशान है डेमेंटिया को टैकल करने के लिए। तो डेमेंटिया से बहुत सारे लोग आज के टाइम पर परेशान देखने को मिलेंगे। डेमेंटिया कौन सी बीमारी है, ये कहाँ पर अफेक्ट करती है, ये भी ज़रूर नीचे कमेंट सेक्शन बताना। आपका फटाफट यहाँ पर रिवीजन भी हो जाने वाला है। ओके, नाउ बढ़ते हैं आगे, स्टार्ट करेंगे आज का डिस्कशन। आज का जो सबसे पहला आर्टिकल है वो होगा पॉलिटी एंड गवर्नेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट, और पॉलिटी एंड गवर्नेंस स्टैंड करता है जीएस पेपर टू के अंदर। अब यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कार्बी एंग्लोंग एग्रीमेंट के बारे में। तो ये जो कार्बी एंगलोंग एग्रीमेंट है ये क्या है, तो हम लोग इसको एक एक कर कर डिटेल से समझेंगे, तो ध्यान से सुनते रहना। मैं आपको सारे सोर्सेस दिखाता रहूँगा कहाँ कहाँ से आर्टिकल्स को लिया गया है। ये आर्टिकल Indian Express का है कि अभी यहाँ पर एक पैक्ट साइन किया गया पांच रेबल ग्रुप्स के साथ, जो इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं आसाम के अंदर, उनके साथ यहाँ पर ये एग्रीमेंट साइन किया गया है। और यहाँ पर एग्रीमेंट क्यों साइन किया गया, ताकि जो कार्बी एंगलोंग है, कार्बी एंगलोंग एक जगह है आसाम के अंदर, वहाँ पे शांति बनाने के लिए इस पैक्ट को साइन किया गया। तो रिसेंटली एक ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट हुआ है। ट्राइपार्टाइट मतलब तीन लोगों के बीच में यहाँ पर ये एग्रीमेंट हुआ है। तीन एग्री तीन लोग बीच में यहाँ पे कौन कौन लोग थे, एक थे फाइव इंसर्जेंट ग्रुप, यानी कुछ यहाँ पर ग्रुप है जो कि यहाँ पे मांग कर रहे थे इस कार्बी एंगलोंग को लेकर कि इस कार्बी एंगलोंग को अलग से देश बना दिया जाए, अलग से स्टेट दिया जाए, अलग से फायदे मिलने चाहिए। तो यहाँ पर जो भी फाइव इंसर्जेंट ग्रुप्स थे ये ग्रुप हो गए। इन ग्रुप के साथ साथ जो सेंटर हमारी केंद्र सरकार हो गई, अमित शाह थे, उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो स्टेट गवर्नमेंट, यानी कि जो असम की गवर्नमेंट है वो हो गई। तो इन तीनों के बीच में एग्रीमेंट को साइन किया गया और इस एग्रीमेंट का मेन जो पर्पस है वो यही है कि नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन के अंदर पीस और प्रॉस्पेरिटी को मेंटेन किया जाए, शांति बनाई जा सके। क्यों शांति बनाने की बात की जा रही है मैं भी आपको बताऊंगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा हड़दंग मच चुका था, बहुत सारे लोगों की जान जा रही थी। अब यहाँ पर आप मैप देख पाओगे, ये असम डिस्ट्रिक्ट मैप है। कार्बी एंगलोंग की कौन सी बात हो रही है, तो सबसे पहले आप ये असम का पूरा मैप देख रहे होंगे। कार्बी एंगलोंग ये वाला ईस्ट वाला रीजन है और ये कार्बी एंगलोंग वेस्ट वाला रीजन है। तो यहाँ पर जो लोग हैं अलग अलग यहाँ पर कम्युनिटी के लोग रहते हैं, तो वो लोग आपस में मिलकर चाहते हैं कि ये जो दोनों हैं इन दोनों को अलग से देश बना दिया जाए, ठीक है, एक अलग से यहाँ पर इनको रिकग्निशन मिलना चाहिए। लेकिन इंडिया यहाँ पर ऐसा नहीं करेगा और हमने इनकी इनको शांति बनाने के लिए अब ये एग्रीमेंट साइन किया गया है। अब मेन चीज़ ये है कि हमने एग्रीमेंट के अंदर क्या तय किया जिससे यहाँ पर शांति बन चुकी है, इसको हमें डिस्कस करना है। उससे पहले आपको मालूम होगा असम के अंदर एक और रीजन को लेकर काफ़ी हद तक बवाल उठा था। लोग चाह रहे थे बोडोलैंड को बनाया जाए, बोडोलैंड एक कंट्री होनी चाहिए। फिर उन्होंने बोला एक अलग से स्टेट बन जाना चाहिए बोडोलैंड। कौन कौन से वाले रीजन थे वो, ये चार रीजन थे, कोकराझार, उसके बाद चिरांग, बक्सा और उदलगुरी। तो इन चार, ये जो है आप कह सकते हो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट है, इन चार डिस्ट्रिक्ट वाले जो लोग हैं ये इनकी मांग थी पहले बोडोलैंड को बनाने के लिए। तो यहाँ पर भी पीस एग्रीमेंट हुआ था एक, यहाँ पर भी इन्वेस्टमेंट करने की बात की गई, पैसा लगाया जाएगा, तो लोग शांति से यहाँ पर रुक गए। उसी प्रकार से यहाँ पर भी एक पीस एग्रीमेंट हुआ है, लोग जो है यहाँ पर शांत हो चुके हैं, अब इनकी मांग जो है बंद हो चुकी है। उसके बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो ये जो कार्बी एंगलोंग क्राइसिस है इसके बारे में समझना है तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा आसाम के अंदर ये कार्बी लोकेटेड है। अभी हमने मैप में देखा कार्बी जो एंगलोंग है स्टेट का, इस पूरे स्टेट का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर बहुत सारे ट्राइबल ग्रुप्स रहते हैं। ऑब्वियस ही बात है, आपको मालूम होगा जो नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन है जहाँ पर असम भी पड़ता है, वहाँ पर ट्राइबल ग्रुप्स बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, असम के अंदर जो जिसके बारे में हम लोग बात करें कार्बी एंगलोंग वाले रीजन के अंदर, ठीक है, इन वाले रीजन के अंदर यहाँ पर बहुत सारे ट्राइबल ग्रुप्स रहते हैं, ठीक है, आदिवासियों के ग्रुप्स रहते हैं। ग्रुप्स कौन कौन से हैं, कार्बी हो गया, दिमासा, बोडो, कुकी, हमर, तिवा, गारो, मन, तो यहाँ पर ये बहुत सारे ग्रुप्स रहते हैं। रेंगमा, ठीक है, रेंगमा नागा ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में भी रहता है। तो ये सारे ग्रुप्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, सब लोग अलग अलग थे। अब यहाँ पर क्या हुआ, इन्होंने मिलकर एक तरीके से ये कोशिश करी है कि इसको, इस रीजन को इनकी मांग ये उठी कि अलग से एक अलग रिकग्निशन दिया जाए, एक अलग से देश बना दिया जाए, मतलब इस वाले रीजन को एक अलग से देश बना दिया जाए, इनकी मांग ये रही है। जो कार्बीज हो गए, ये एक तरीके से मेजर एथनिक ग्रुप देखने को मिलेंगे असम के अंदर। और यहाँ पर इन्होंने क्या किया, बहुत सारे लोगों की जान दी, जान ली है, ठीक है, बहुत ज़्यादा हिंसा क्रिएट करी है। जो हिस्ट्री है इनकी बहुत खतरनाक रही है, बहुत सारे लोगों को मारा काटा है इन्होंने, ठीक है, और इसी को लेकर यहाँ पर ये एक तरीके से मांग रही है। अभी जैसे मैंने बताया, ये जो एग्रीमेंट है ये ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट है, इसके अंदर पांच इंसर्जेंट ग्रुप हैं, प्लस उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट है, प्लस उसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट है। तो ये जो पांच ग्रुप हैं उनमें से आपको बहुत सारे ग्रुप देखने को मिलेंगे, जैसे कि इंसर्जेंट ग्रुप हो गया कार्बी एंगलोंग डिस्ट्रिक्ट के अंदर, एक है People's Democratic Council of Karbi Longri, उसके बाद दूसरा है Karbi Longri NC Hills Liberation Front, ठीक है, आप लोग यहाँ पर देख पाओगे इनकी अलग से डिमांड उठी है। ये लोग पहले से डिमांड कर रहे थे कि हम लोग को एक सेपरेट स्टेट चाहिए, मतलब कि हम लोगों को असम से अलग कर दो और ये कार्बी एंगलोंग ईस्ट और वेस्ट वाला रीजन हमारा मिलाकर हमें एक अलग से स्टेट बनाकर दे दो, ये इनकी मांग रही है शुरू से ही। और भी बहुत सारी इनकी मांग रही हैं। और डिमांड क्या क्या रही है इन मिलिटेंट ग्रुप्स की, सबसे पहले एक डिमांड ये रही है कि इनका खुद का कार्बी एंग्लोंग ऑटोनॉमस काउंसिल होना चाहिए, जो कि है इनका, ठीक है, एक अपनी तरीके से चीज़ें को चला सकेंगे। उसके बाद रिजर्वेशन ऑफ सीट होनी चाहिए शेड्यूल ट्राइब्स को लेकर। उसके बाद इनके पास जो काउंसिल है उसके पास बहुत सारी पावर्स होनी चाहिए। साथ ही साथ जो कार्बी लैंग्वेज है वो एट्थ शेड्यूल, जो हमारा संविधान के अंदर एट्थ शेड्यूल है जहाँ पर आपको सारी लैंग्वेजेस देखने को मिलेंगी, उसके अंदर इनकी लैंग्वेज भी होनी चाहिए। प्लस इनका जो पैकेज होना चाहिए वो होना चाहिए पंद्रह सौ करोड़ रुपए का। तो इनका यहाँ पर ये सारी डिमांड रही है। अभी यहाँ पर किस प्रकार से शांति को बनाया गया उसके बारे में जानेंगे, लेकिन उससे पहले आप समझ लो इनके पास ऑटोनॉमस काउंसिल है, ठीक है, इन्होंने ऑटोनॉमस काउंसिल की मांग की थी और इनको सरकार ने ऑटोनॉमस काउंसिल दिया, अपना खुद का एक काउंसिल बनाकर दिया। अब इनको देने का पूरी तरह से हक भी है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये हमारे एक तरीके से भारत के संविधान में लिखा हुआ है। ये देख पाओगे जो कार्बी एंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल है ना, ये एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है जो कि सिक्स शेड्यूल के अंदर प्रोटेक्शन को प्राप्त करता है। मतलब जब आप लोग यहाँ पर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ोगे तो उसमें जो छठा शेड्यूल है वो यहाँ पर ये बोलता है कि छठा शेड्यूल यहाँ पर क्या करता है, जो असम वाला रीजन हो गया, असम, मेघालय, त्रिपुरा या मिजोरम, ये जो चार रीजन है, ठीक है, इन चारों के अंदर ऑटोनॉमस काउंसिल को देने का बात करता है। ये सिक्स शेड्यूल आपको ध्यान रखना है। ये क्या करता है, ट्राइबल फ्रीडम को प्रोवाइड करवाता है, लोगों को लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव उनको पावर्स देता है, अपने खुद के हिसाब से लोग चल सकें और अपना एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बना सकें। तो आपको ध्यान रखना है कि इन स्टेट्स को यहाँ पर ये पावर्स मिलती हैं कहाँ पर, सिक्स्थ शेड्यूल के अंडर में। उसी प्रकार से यहाँ पर इसको कार्बी वाले को पावर मिली थी, कार्बी एंग्लोंग ऑटोनॉमस काउंसिल बना था। ओके, नाउ अब यहाँ पर क्या है, कुछ इसके हाईलाइट्स हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब हाईलाइट्स के अंदर मतलब जो मीटिंग हुई है, ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट हुआ है, इसके अंदर क्या क्या चर्चा हुई। पांच जो ऑर्गेनाइजेशन है मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन जिन जो कि ये ग्रुप थे वो थे यहाँ पर, ये इनके नाम है, ठीक है, कुछ याद रखना इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पे बोला गया ये जो ग्रुप थे मिलिटेंट ग्रुप है, ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर इनकी सोच यही है कि हम लोग को एक अलग सा राज्य चाहिए, बिल्कुल अलग से हमारे लिए यहाँ पर एक अलग जगह बना दो। तो इनके पास हथियार वगैरह भी थे, हथियार से लड़ते थे, लेकिन उन्होंने क्या करा, अपने हथियार फेंक दिए, हथियार डाउन कर दिए हैं। अब यहाँ पर ये हथियार को एक तरीके से गिरा चुके हैं। अब यहाँ पर कोई लड़ाई वड़ाई नहीं देखने को मिलेगी, एक पीस एग्रीमेंट हो चुका है, ठीक है। आप कह सकते हो लगभग हज़ार से ज़्यादा जो आर्म्ड कैडरेज है उन्होंने एक तरीके से वॉयलेंस को गिव अप किया, हिंसा नहीं करेंगे वो, और यहाँ पर कोशिश ये करी जा रही है कि अब शांति को मेंटेन किया जाएगा। तो पहली हाईलाइट यही है कि जो कार्बी के आउटफिट थे उन्होंने सरेंडर कर दिया है, जो मिलिटेंट थे उन्होंने अपने हथियार नीचे डाल दिए हैं। उसके बाद अब यहाँ पर इस एग्रीमेंट के अंदर स्पेशल डेवलपमेंट पैकेज को अनाउंस किया गया है। अब स्पेशल डेवलपमेंट पैकेज क्या होता है तो आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर बोला गया कि जो सरकार है वो असम गवर्नमेंट को क्या करेगी, एक हज़ार करोड़ रुपए प्रोवाइड करवाएगी आने वाले पाँच सालों के अंदर। तो ये जो कार्बी वाले लोग हैं इनको आने वाले पाँच साल में दो दो सौ करोड़ रुपए करके मिल जाएगा, एक हज़ार करोड़ रुपए तक इनको दिया जाएगा। अब क्वेश्चन ये है, एक हज़ार करोड़ रुपए देके क्या करा जाएगा? एक हज़ार करोड़ रुपए देकर इनके ऊपर छोड़ दिया जाएगा कि आप अपने हिसाब से पैसा लगा सकते हो, क्योंकि इनकी मांग यही थी कि हम लोग अपने हिसाब से पैसा लगा सकें, ऐसे हमें पैसा मिले। तो ये लोग, इनका जो ऑटोनॉमस काउंसिल है वो अपने हिसाब से पैसा खर्चेगा, इन पैसों को इनको सिर्फ पैसा थमा दिया जाएगा। तो ये एग्रीमेंट हुआ है, इससे ये लोग खुश हो गए। उसके बाद बहुत सारी इनको ऑटोनॉमी दी गई, आ, अपने ये एक तरीके से आप कह सकते हो जो इनका काउंसिल है उसको कार्बी एंग्लोंग ऑटोनॉमस काउंसिल को बहुत सारे राइट्स दिए गए कि आप लोग या अपना काम परफॉर्म कर सकते हैं, अपना काम कर लो, ठीक है, जो आप चाहते हो वो कर सकते हो, लेकिन इससे किसी को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, आसाम की टेरिटरी एडमिनिस्ट्रेटिव इंटीग्रिटी को अफेक्शन अफेक्ट नहीं होना चाहिए, वो सब चीज़ें, और आप शांतिपूर्वक काम कर सकते हो। यहाँ पर इनको बोला गया, मतलब इनके पास पावर्स आ चुकी हैं और साथ ही साथ इनको पावर्स दे दी गई, ज़्यादा से ज़्यादा लेजिस्लेचर पावर मिल गई, अपने हिसाब से लॉ बना लो, अपने हिसाब से इंप्लीमेंट करो, एग्जीक्यूटिव पावर मिल गई और पूरी एडमिनिस्ट्रेटिव पावर मिल गई है, प्लस फाइनेंशियल पावर मिल गई, इनको पैसा दे दिया जाएगा, अपने हिसाब से आप लोग पैसा लगा लो जहाँ पर आप लगाना चाहते हो। ये सारी पावर मिली है किसको, ये यहाँ पर के ए सी, के ए ए सी जो कि अभी हमने डिस्कस किया, कार्बी एंग्लोंग ऑटोनॉमस काउंसिल जो वहाँ पे काउंसिल है उसको ये सारी पावर्स दे दी गई हैं। तो एक तरीके से इनकी कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत जो है शांति आप कह सकते हो प्राप्त हो गई है। अब यहाँ पर क्या है, इन लोगों के हिसाब से थोड़ी बहुत चीज़ें देखने को मिली।
अब यहाँ पर इस एग्रीमेंट के अंदर रिहेबिलेशन को लेकर बातचीत करी गई। ये एग्रीमेंट क्या करेगा, नया करेगा बहुत सारी चीज़ों को, और एक तरीके से जो यहाँ पर एक तरीके से वॉयलेंस वगैरह देखने को मिल रहा था वो वॉयलेंस वगैरह नहीं देखने को मिलेगा। साथ ही साथ जो लोकल पीपल है उनका डेवलपमेंट होगा। गवर्नमेंट आसाम क्या करेगी, जो आसाम की सरकार है वो एक कार्बी वेलफेयर काउंसिल को सेटअप करेगी जो कि मेन फोकस करेगी कार्बी वाले लोगों को, जो ये लोकल पीपल है उनके ऊपर फोकस किया जाएगा, उनके डेवलपमेंट के ऊपर फोकस किया जाएगा। प्लस एक एग्रीमेंट ये भी यहाँ पर इंश्योर करेगा जो कार्बी के लोग हैं इनका कल्चर हो गया, इनकी लैंग्वेज, इनकी आइडेंटिटी, उन सबको ये लोग अपने आप प्रोटेक्ट कर सकें, ये भी यहाँ पर इनको पूरा हक मिलता है। तो इसी वजह से यहाँ पर ये शांतिपूर्वक चीज़ें निपट चुकी हैं। तो आपको ध्यान रखना है, ये है पूरा का पूरा Karbi Anglong agreement. I hope आप लोगों को यहाँ पर यह अच्छे से क्लियर हो गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, और क्या है हमारे पास। तो देखो मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, ये हमने देखा कि अभी कार्बी एंग्लोंग एग्रीमेंट, इसके अलावा और भी बहुत सारे एग्रीमेंट हुए हैं नॉर्थ ईस्टर्न वाले रीजन के अंदर। एक एग्रीमेंट हुआ था त्रिपुरा के साथ, आपको मालूम होगा national liberation front of Tripura, ठीक है। तो ये एग्रीमेंट हुआ था, यहाँ पर भी शांति बनाई गई थी। इसी प्रकार से वॉयलेंस वगैरह क्रिएट होता था, वहाँ पर भी मांग थी कि पूरा एक हमें अलग से स्टेट चाहिए। उसी प्रकार से जो ब्रू अकॉर्ड था, ये ब्रू अकॉर्ड हुआ, यहाँ पर भी शांति दी गई। जो ब्रू कम्युनिटी है, रियांग कम्युनिटी, यहाँ पर इन लोगों की भी मांग थी ऐसी कि हम लोग को अलग से जगह चाहिए, तो यहाँ पर भी शांति मनाई गई, इनके भी इनके लिए भी पैसा वैसा खर्चा किया, इन्वेस्टमेंट किया गया। उसी प्रकार से बोडो पीस अकॉर्ड हुआ था, बोडोलैंड की मांग चल रही थी, जैसे मैंने भी आपको बताया कि बोडोलैंड की मांग चल रही थी, तो यहाँ पर भी शांति बनाई गई, यहाँ पर भी इन्वेस्टमेंट किया गया, पैसा वगैरह इनको प्रोवाइड किया गया, तब यहाँ पर जाके शांत हुए हैं। उसी प्रकार से अब यहाँ पर कार्बी एंग्लोंग एग्रीमेंट हो चुका है, तो ये भी ऐड हो जाएगा हमारी लिस्ट के अंदर, तो इसके बारे में ध्यान रखना। नाउ बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल एनवायरनमेंट पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होने वाला है और एनवायरनमेंट सेक्शन आता है जीएस पेपर थ्री के अंदर। यहाँ पर चर्चा हो रही है क्लाइमेट चेंज का जो इंपैक्ट है वो बहुत बुरा पड़ने वाला है आने वाले टाइम पर, किसके ऊपर, एल नीनो और ला नीना के ऊपर। कंडीशन हमारे पूरे दुनिया की ऐसे से ऐसे हो जाएगी जैसे जैसे यहाँ पर क्लाइमेट चेंज का इंपैक्ट पड़ता जाएगा, गर्मी बढ़ती जाएगी, सब कुछ यहाँ पर सूखा पड़ जाएगा, झुलस जाएगा, ऐसी चीज़ें हम लोग को देखने को मिलेंगी। अब यहाँ पर आपका क्वेश्चन ये होगा ये सब कैसे कैलकुलेट किया गया। तो यहाँ पर आप देख पाओगे Indian Express का ये आर्टिकल है, कल का ये आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर इन्होंने बोला सुपर कंप्यूटर को लेकर, एक तरीके से जो सुपर कंप्यूटर है वो यहाँ पर एक काम कर रहा है। एक सुपर कंप्यूटर है, ये साउथ कोरिया के अंदर देखने को मिलेगा। ये दुनिया के टॉप टेन के अंदर आने वाला एक सुपर कंप्यूटर है जिसका नाम है एल एफ। पहली चीज़ आपको ध्यान रखनी है, इस कंप्यूटर का नाम है एल एफ। अब इसने यहाँ पर यह बताया कि देखो आने वाले टाइम पर क्या होगा, क्लाइमेट चेंज का इफेक्ट पड़ेगा किसके ऊपर, एल नीनो और ला नीना के ऊपर। अब मैं आपको बता दूं ये जो सुपर कंप्यूटर है इसकी कितनी कैपेबिलिटी है, इसकी कैपेबिलिटी इतनी है, इसने ये कैलकुलेशन कितनी तगड़ी करी है। सबसे पहली बात इसके अंदर कैलकुलेशन करने की पावर इतनी है कि अगर हम यहाँ पर इसकी तरह ये कैलकुलेशन करते तो हम लोगों को यानी कि ह्यूमन बींग्स को लगभग आप कह सकते हो कि फोर मिलियन ईयर्स लगने वाले थे, फोर पॉइंट फाइव मिलियन या फिर फोर्टी फाइव मिलियन ईयर्स लगने वाले थे, आपका बहुत समय लगने वाला था, मतलब आप कह सकते हो चार पाँच करोड़ साल लगने वाले थे अगर यहाँ पर ह्यूमन बींग्स जो है मिलकर आपस में कैलकुलेशन करते, तो वो कैलकुलेशन यहाँ पर सुपर कंप्यूटर कर सकता है। और इस सुपर कंप्यूटर ने ये कैलकुलेशन करके बताया है कि आने वाले टाइम पर जैसे जैसे क्या होगा, जैसे जैसे कार्बन डाइऑक्साइड हमारे यहाँ पे बढ़ रहा है उसी प्रकार से आगे भी कैलकुलेशन किया जाए, जिस स्पीड से आगे बढ़ रहा है, जिस स्पीड से आज के टाइम पर बढ़ रहा है उसी स्पीड से आगे ही बढ़ेगा। तो इससे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, जो एल नीनो और ला नीना है वो हमारे बहुत बुरी तरह से बर्बाद होंगे, अफेक्ट होंगे। अब डिस्कशन ये है, ये एल नीनो ला नीना क्या है, इसको हम लोग समझने वाले हैं। तो देखो एल नीनो का जो कॉन्सेप्ट है यहाँ पर ये क्लाइमेट पैटर्न को लेकर ये डिस्कशन करता है। एल नीनो में क्या होता है, जो पानी है वो गर्म होता है, ठीक है। मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे रहा हूँ, बाकी मैं आपको समझाऊंगा। एल नीनो की कंडीशन में क्या होता है, जो पानी होता है वो गर्म होता है, वार्मिंग वाली सिचुएशन होती है। ला नीना में क्या होता है, ये कोल्ड फेस होता है। तो ध्यान रखना, एल नीनो वार्म फेस होता है और ला नीना ये कोल्ड फेस होता है, यहाँ पर पानी ठंडा पड़ जाता है। अब आपको ध्यान होगा जहाँ पर गर्मी बढ़ेगी वहाँ पर वाटर वेपर भी उठेंगे ऊपर, क्लाउड फॉर्मेशन होगा, बारिश बहुत होगी, ठीक है। जहाँ पे ज़्यादा गर्मी पड़ेगी, पानी गर्म होगा ओशन का, वहाँ पर बारिश ही बहुत होगी, वहाँ पे वाटर वेपर उठेंगे और ये सब क्लाउड फॉर्मेशन होगा और बारिश होगी खूब। लेकिन जो यहाँ पर जहाँ पे पानी बिल्कुल ठंडा रहेगा वहाँ पर कोई बारिश नहीं पड़ेगी, तो आप कह सकते हो ठंडा रेगिस्तान सा वो बन जाएगा, तो वहाँ पर कोई बारिश वगैरह नहीं पड़ेगी। तो आपको ध्यान रखना है, ये चीज़ें होती हैं। अब हम लोग थोड़ा सा मैप के थ्रू क्लियर करेंगे। सबसे पहले आप लोग यहाँ पे ये देख लो, एल नीनो को बोला जाता है ये वार्म फेस है एंसो का, और ला नीनो को बोला जाता है ये कोल्ड फेस है एंसो का। तो ये एंसो क्या है, तो यहाँ पर हम लोग इसको समझे समझते हैं। एंसो को बोला गया है El Nino and the southern oscillation, ठीक है, इसको बोला गया El Nino and the southern oscillation, इसको बोला गया एंसो। एंसो यहाँ पर क्यों बोला गया, क्योंकि ये क्या करता है, जो समुद्र का सरफेस है उसके टेम्परेचर की फ्लक्चुएशंस को यहाँ पर देखता है। टेम्परेचर क्या हो रहा है, मतलब जो समुद्र का पानी है उसके अंदर टेम्परेचर बढ़ रहा है घट रहा है, उस चीज़ को यहाँ पर ये देखा जाता है, तो उसको हम लोग एंसो बोलते हैं। तो एंसो का ही एक कोल्ड फेस होता है, एक वार्म फेस होता है। कोल्ड फेस जो होगा उसको हम लोग बोलते हैं ला नीना, और जो वार्म फेस होता है उसको बोलते हैं एल नीनो। ओके, अब यहाँ पर हम लोग थोड़ा और अच्छे से समझते हैं। यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं एल नीनो की कंडीशन को। एल नीनो की कंडीशन क्या होती है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये है हमारा महान भारत, इधर इंडिया आपको देखने को मिलेगा। इंडिया से आप इधर चलोगे तो इधर आपको नॉर्थ अमेरिका देखने को मिलेगा, नीचे साउथ अमेरिका देखने को मिलेगा। साउथ अमेरिका इधर चलोगे तो आपको यहाँ पर पेरू, ठीक है, पेरू वाली कंट्री यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी, है ना। अब ये जो रेड कलर के आप लाइन देख रहे हो, जो रेड रेड हो रहा है ना, ये सब मतलब यहाँ पर पानी बहुत गर्म है। अब पानी गर्म कैसे हुआ, गर्म तो यहाँ पर हुआ था, ठीक है। अब गर्म क्यों आया, क्योंकि इक्वेटर पड़ रहा है, ठीक है। ध्यान से सुनना, ये इक्वेटर पर है और आपने बचपन से ही पढ़ा है इक्वेटर पर क्या होता है, जो सन की रेज होती हैं वो डायरेक्ट पड़ती हैं। सन की रेज जो होती हैं वो डायरेक्ट पड़ती हैं, तो यहाँ पे पानी ज़्यादा गर्म होता है। अब पानी गर्म होता है तो यहाँ पर ओशन करंट जिसको हम लोग बोलते हैं, पानी आगे की साइड बहता है। इसके पीछे का रीज़न क्या हो सकता है, जो हमारी पृथ्वी अब घूम रही है, ठीक है, उसकी वजह से यहाँ पे पानी जो है एक तरीके से आगे आप कह सकते हो सर्किल में चलेगा, इसको हम लोग ओशन करंट भी बोलते हैं। पानी ऐसे करके आगे बहता है, बहते बहते ये वापस से ऐसे गोल सा घूम के आ जाता है, ठीक है। यहाँ पे आप सर्किल देख पा रहे होंगे, पानी क्या होता है, यहाँ से गर्म हुआ, गर्म होने के बाद आगे की साइड बहाया, ठीक है, यहाँ पर बहकर आया, फिर उसके बाद ये वापस से पीछे जाएगा। तो इंडिया आपको पीछे दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये बात हो रही है, ये सारी चीज़ें इक्वेटर पर ये सब कुछ हो रहा है। I hope आपको क्लियर हो रहा है।
अब यहाँ पर क्या है कि पेरू वाले रीजन में जब यहाँ पर क्या हो रहा है, एक तरीके से गर्मी बढ़ चुकी है, जो ये पानी है ये पूरी तरह से गर्म हो चुका है, ठीक है, बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका है, वार्म वाटर मूवमेंट देखने को मिला है। पानी यहाँ गर्म हुआ था, उसके बाद ये मूव करा आगे की साइड और यहाँ पर इकट्ठा हो गया। इकट्ठा होने के बाद आप कह सकते हो यहाँ पर जब ये वार्म वाटर इकट्ठा हो जाएगा तो यहाँ पर बारिश बहुत होगी, ठीक है। क्या होगा, बारिश यहाँ पर बहुत होगी। इस कंडीशन को बोलते हैं एल नीनो। जब एल नीनो की कंडीशन होती है तो इंडिया के अंदर बारिश नहीं पड़ती है, तो आपको ध्यान देना है। क्यों नहीं पड़ती है? क्योंकि यहाँ पे वार्म वाटर नहीं बचा, गर्म पानी नहीं है। वार्म वाटर क्या ये बह के आगे निकल गया है, ठीक है। अब ये आगे निकल गया है तो आपको ध्यान देना है यहाँ पर कोई गर्म पानी नहीं है, इस वजह से यहाँ पर ये जो कंडीशन है इधर की साइड ये दूसरी होगी, ये ला नीना वाली कंडीशन होगी, क्योंकि यहाँ पर कोल्ड फेस है, यहाँ पे पानी ठंडा पड़ चुका है। अब ठंडा पानी पड़ेगा तो जैसे मैंने आपको बताया बारिश नहीं होगी, तो यहाँ पर सूखा वाली सिचुएशन देखने को मिलती है भारत के अंदर, सूखने आप कहते हो ड्राफ्ट वाली सिचुएशन देखने को मिलती है, सूखा पड़ जाता है, ठीक है। तो ये I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। ये है एल नीनो की कंडीशन, जब पानी आगे जाएगा साउथ अमेरिका की साइड, यहाँ पर इकट्ठा हो जाएगा और यहाँ पे बारिश भी खूब होगी। ये हो गया एल नीनो। अब ला नीनो इसका उल्टा होता है। अब पानी यहाँ पर आया था, अब पानी क्या होगा, फिर से जाएगा, तो ये ओशन करंट चलता रहता है, इस प्रकार से घूमता रहता है, चार साल का ये पीरियड ऑफ टाइम लगता है। अब उसके बाद यहाँ पर ये वापस से घूमेगा, घूम के वापस से इधर आएगा, जब पानी इधर इकट्ठा हो जाएगा तो यहाँ पर आपको इंडिया दिख ही रहा होगा, तो यहाँ पर अब गर्म पानी वापस से यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। क्या हुआ, गर्म पानी यहाँ पर आ चुका है वापस से, अब यहाँ पर बचा है ठंडा पानी, ठीक है। ये ठंडा पानी इधर आ गया, गर्म पानी इधर आ गया। अब यहाँ पर एक तरीके से आप कह सकते हो जो ये ठंडा पानी है, अब यहाँ पर क्या हुआ, जो ये कोल्ड वाटर है इसकी वजह से कोई बारिश नहीं होगी, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, अब यहाँ पे वार्म वाटर आ चुका है। अब इस वार्म वाटर की वजह से वाटर वेपर उठेंगे और बारिश वाली सिचुएशन बनेगी। तो यहाँ पर जब भारत के अंदर बारिश पड़ती है तो वो ला नीना वाली कंडीशन है। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। इसको हम लोग बोलते हैं La Nina, El Nino La Nina, यही कॉन्सेप्ट है। अब यही बर्बाद होते हुए नजर आएंगे। इसमें बोला गया ग्लोबल वार्मिंग काफ़ी तेजी से बढ़ रही है। यहाँ पर क्या होगा, कोई भी एक तरीके से टेम्परेचर एक तरीके से ठंडा गर्म होगा ही नहीं, टेम्परेचर सब एक बराबर हो जाएगा आने वाले टाइम पर। अब आने वाले टाइम पर टेम्परेचर सब एक बराबर हो जाएगा तो इससे सभी कंट्रीज़ को बहुत ज़्यादा नुकसान देखने को मिलेगा, सूखा पड़ जाएगा, बहुत सारी सिचुएशन हम लोग को यहाँ पर देखने को मिल सकती हैं, ऐसा यहाँ पर बताया गया। I hope आपको ये क्लियर हो चुका है पूरा का पूरा आर्टिकल। वापस से आप एल नीनो ला नीनो वाली कंडीशन देख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर गर्म कब होगा, अपना जो एवरेज यानी कि सामान्य रेट से कुछ ज़्यादा ही गर्म हो जाएगा तब की बात हो रही है, ठीक है। एवरेज रेट से कुछ ज़्यादा गर्म हो जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दिया एल नीनो ला नीनो, एक और आप मैप यहाँ पर देख सकते हो। ये सारी बात कहाँ की हुई है, ये पैसिफिक ओशन की बात हुई है। यहाँ पर ये पैसिफिक ओशन है, पैसिफिक ओशन के अंदर ये पूरा का पूरा सिनेरियो देखने को मिलता है, चाहे वो एल नीनो हो चाहे वो यहाँ पर ये ला नीना हो, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बारे में ध्यान रखना। नाउ बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल अगेन एनवायरनमेंट पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होगा। एनवायरनमेंट अगेन आता है जीएस पेपर थ्री के अंदर। यहाँ पर चर्चा हो रही है रैप्टर स्पीशी के बारे में। तो ये जो रैप्टर स्पीशी है ये आज के टाइम पर काफ़ी हद तक खतरे में देखने को मिलेगी। तो स्पीशी क्या होती है, आप सोचोगे ये बर्ड दिख रही है, गिद्ध दिख रहा है, यही है। नहीं, अभी रैप्टर स्पीशी क्या होती है आप समझोगे। यहाँ पर आर्टिकल आपका डाउन टू अर्थ से लिया गया है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। डाउन टू अर्थ एक one of the most important source है हमारे यूपीएससी एग्जाम के लिए। तो एक रिसेंट रिसर्च हुई है, उस रिसर्च के अकॉर्डिंग यहाँ पे बताया गया लगभग तीस परसेंट जो पाँच सौ सत्तावन यानी फाइव फिफ्टी सेवन रैप्टर की प्रजातियाँ हैं, 557 रैप्टर की प्रजातियां हैं, उसमें से 30% जो है वो कहीं ना कहीं ख़त्म होती हुई नजर आ रही हैं, वो कहीं ना कहीं बर्बाद होती हुई नजर आ रही हैं। तो यहाँ पर ये एनालिसिस प्रोवाइड किया गया है आईयूसीएन के द्वारा और बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के द्वारा। तो आई होप आपको यहाँ पर इसके बारे में समझ में आ रहा होगा। यहाँ पर क्या बोला गया कि एक तरीके से जो ये रैप्टर स्पीशी है ये खतरे में है काफ़ी ज़्यादा, इनको प्रोटेक्शन देने की ज़रूरत है। अब रैप्टर स्पीशी एग्जैक्टली क्या होती हैं? रैप्टर होता है बर्ड ऑफ प्रे, मतलब एक ऐसी बढ़िया बर्ड, ऐसी चिड़िया होती हैं जो कि शिकार करती हैं, खाती हैं। किसको? मैमल्स को, रेप्टाइल्स को, एम्फीबियन को, इंसेक्ट को, रोडेंट को, इन सबको खाती हैं, ठीक है। या फिर दूसरी चिड़िया होती है उनको भी खा जाती हैं। तो ये कार्निवोर मीट ईटर होती हैं, आप ध्यान से रख सकते हो। रैप्टर क्या होती हैं? रैप्टर होती है मीट ईटर, यानी मीट खाने वाली यहाँ पर ये सारी बर्ड्स होती हैं। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। इनकी जो चोंच है लंबी होती है, काफ़ी पैनी चोंच होती है। इनकी जो कार्निवोरस डाइट होता है, यानी कि ये मांसाहारी होती है, मांस ही खाती हैं ज़्यादातर ये सारी चिड़िया। आई साइड जो होती है इनकी काफ़ी तगड़ी होती है। ऑब्वियसली बात है, आपको पता होगा जितने भी शिकार करने वाली यहाँ पर चिड़ियाँ हैं उनकी आई की साइड जो होती है, यानी कि आंखों की रोशनी होती है, वो काफ़ी तेज़ होती है। तो यहाँ पर शिकार करने वाली चिड़िया यहाँ पर क्या कहलाती है? रैप्टर कहलाती है। और रैप्टर्स अलग अलग होते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप कह सकते हो पर्चिंग बर्ड, पैरट, फाल्कन, सेरेमन, उसके बाद यहाँ पर वल्चर, ईगल, ठीक है, ऑल्स। यहाँ पर अलग अलग टाइप के रैप्टर आपको देखने को मिलेंगे। इनको साइंटिफिकली अलग अलग नेम से बोला जाता है। तो अलग अलग प्रजातियां हैं रैप्टर की, तो आपको ध्यान रखना है। अभी हम जो बात कर रहे हैं वो लगभग 557 प्रजातियां पाई जाती हैं रैप्टर की। इसमें से 30% जो प्रजातियां हैं वो काफ़ी हद तक खतरे में हैं। खतरे में आने के पीछे का रीज़न क्या है वो भी हम डिस्कस करेंगे, बट उससे पहले हम लोग इन रैप्टर की इंपॉर्टेंस को समझ लेते हैं। ये जो रैप्टर बर्ड है ना, इनका हमारे दुनिया में होना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं पेस्ट को कंट्रोल करते हैं। मान लो कोई जानवर मर गया या शिकार भी कराए तो कोई किसी मरे हुए जानवर को भी खा लेते हैं। अब जानवर मर गया है तो इससे एनवायरनमेंट के अंदर हैजार्डस गैसेस निकल रहे हैं, प्लस कीड़े बहुत सारे पैदा हो रहे हैं, डिजीज़ बहुत सारी पैदा हो रही है। तो यहाँ पर ये क्या होगा, जब दूसरा जानवर आके खा लेगा तो ये सारी चीज़ें नहीं देखने को मिलेंगी, पेस्ट कंट्रोल होता हुआ नजर आएगा, कीटाणु को कंट्रोल में देखने को मिलेंगे। उसके बाद ये जो बर्ड्स ऑफ प्रे होती हैं, यानी कि रैप्टर होते हैं, इनको प्रीडेटर बोला जाता है, यानी जो फूड चेन है उसके अंदर टॉप पर आती हैं। फूड चेन पर टॉप पर आती हैं, इसका मतलब यह है कि बहुत सारी अपनी छोटी सी प्रजातियों को खाते हैं ये लोग, अपनी छोटी छोटी वाली इनसे जो दूसरे नीचे वाली प्रजाति होती है उनको खाते हैं, ताकि पॉपुलेशन को बना के रखा जा सके, क्योंकि नीचे जो छोटी मोटी प्रजातियाँ वो काफ़ी तक बढ़ती हुई नजर आती हैं, प्लस वो एनवायरनमेंट को फिर नुकसान पहुँचाती हुई नजर आती हैं। एनवायरनमेंट के ऊपर दूसरा हैबिटेट लॉस वाली सिचुएशन देखने को मिलती है। तो क्या करते हैं, ये उन प्रजातियों को खाती हैं। मतलब इसका यह है कि मान लो यहाँ पर ईगल है, ईगल अपने नीचे वाले जो चिड़िया हैं उनको भी खा लेती है, प्लस और भी बहुत सारे एनिमल्स हो गए उनको खा लेती है, ताकि उनकी पॉपुलेशन को कंट्रोल में रखा जा सके। तो यहाँ पर इनका इस वजह से भी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस देखने को मिलेगा। प्लस रैप्टर की पॉपुलेशन है वो कहाँ पर, कौन सी कंट्री के अंदर सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, तो इंडोनेशिया के अंदर सबसे ज़्यादा रैप्टर स्पीशी पाई जाती है। उसके बाद कोलंबिया के अंदर, इक्वाडोर के अंदर, पेरू के अंदर सबसे ज़्यादा ये रैप्टर पाए जाते हैं।
एग्जाम्पल कौन कौन से हो गए, जैसे मैंने अभी आपको बताया owls, vulture, hawk, falcon, eagle, तो ये सब यहाँ पर रैप्टर ही बोलते हैं, मतलब ये सब रैप्टर की कैटेगरी के अंदर आती हैं, ये शिकार करती हैं, एक तरीके से मीट ईटर हैं, मांसाहारी वाली ये सारी चिड़ियाँ हैं। नाउ बात करते हैं अब इनको खतरा क्या है, इनकी जो प्रजातियाँ खत्म हो रही है उसको सबसे पहला खतरा है वो है डिफॉरेस्टेशन। आज के टाइम पर पेड़ वगैरह की इतनी ज़बरदस्त कटाई हो रही है और इस डिफॉरेस्टेशन की वजह से इनको यहाँ पर खतरा देखने को मिला, इनकी पॉपुलेशन भी साथ ही साथ यहाँ पर ख़त्म होती हुई नज़र आ रही है। उसके बाद शूटिंग हो, होती है यहाँ पर, एक तरीके से इनको मार दिया जाता है, प्लस जहर वगैरह यहाँ पर प्रोवाइड करवा दिया जाता है। जहर यहाँ पर आप कह सकते हो कौन सा है, डीको, एक तरीके से डिक्लोफेनेक। ओके, तो यहाँ पर आप कह सकते हो जो भी यहाँ पर डेड बॉडी है, मान लो कोई डेड बॉडी पड़ी है लाइव स्टॉक की, मान लो कोई यहाँ पर काओ या फिर बफेलो या कुछ भी है वो मर चुका है, अब उसकी डेड बॉडी पड़ी है, अब वहाँ पर क्या है उस काओ बफेलो जो है उसको फीड कर रखा है डिक्लोफेनेक से, उसको यहाँ पर ये एक तरीके से डिक्लोफेनेक दे रखा है। अब क्या होगा, जब ये बर्ड है उसको आके उस काओ बफलो या किसी को भी खाएगी तो वो डिक्लोफेनेक इसके पेट में जाएगा और ये चिड़िया भी मर जाती है, तो पॉइजनिंग वाली सिचुएशन यहाँ पर देखने को मिल जाती है। ओके, उसके बाद हैबिटेट लॉस, आज के टाइम पर जैसे मैंने बताया एनवायरनमेंट वगैरह बर्बाद हो रहा है बहुत ज़्यादा, उसकी वजह से भी यहाँ पर आप कह सकते हो इन चिड़िया को काफ़ी हद तक खतरा पैदा हुआ है। अब बात करते हैं इनको प्रोटेक्शन देने की क्या क्या एफर्ट्स लगाए जाते हैं। तो इनको कंजर्व करने के लिए बहुत सारे एफर्ट्स लगाए जाते हैं। पहला एफर्ट है रैप्टर मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग। जो ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है यह है conservation of migratory birds of prey in Africa and Eurasia को लेकर। तो आपको ध्यान रखना है इस मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के अंदर आप कह सकते हो ये एग्रीमेंट कर रखा है बहुत सारी कंट्रीज़ ने कि हम लोग इन इन चिड़िया को, ये जो रैप्टर हैं इनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाएंगे। उसी प्रकार से भारत के अंदर भी बहुत सारे कंजर्वेशन एफर्ट्स लगते हैं, भारत भी बहुत सारे एफर्ट्स लगाता है। इंडिया भी यहाँ पर आप कह सकते हो रैप्टर्स मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग का सिग्नेटरी है, इसने भी साइन कर रखा है। प्लस और भी बहुत सारे कंजर्वेशन चलाता है, कंजर्वेशन ऑफ वल्चर हो गया। यहाँ पर हमारी एक तरीके से गोल हमने सेट कर रखा है कि वल्चर एक्शन प्लान लेंगे हम, वल्चर की पॉपुलेशन इंक्रीज हो जाए 2020 से लेकर 2025 तक। उसके बाद इंडिया जो है पार्ट है सेव का, सेव मतलब saving Asia's vulture from extinction, क्योंकि आज के टाइम पर जो ये वल्चर है, गिद्ध है, वो काफ़ी हद तक खत्म हो रहा है, तो इनको बचाने की ज़रूरत है, उसको लेकर भारत काम करता है। प्लस उसके बाद भारत का एक और कंजर्वेशन है वो यह है Jatayu conservation breeding centre Pinjore, यानी हरियाणा के अंदर आपको ये देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर भी वल्चर को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाती करवाई जाती है। तो दुनिया भर में प्लस भारत भी बहुत सारे एफर्ट्स यहाँ पे लगा रहा है वल्चर को प्रोटेक्शन देने के लिए। नाउ बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, और जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो आपका हेल्थ पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होने वाला है, और जो हेल्थ का टॉपिक है वो आपका जीएस पेपर टू के अंदर आता है, इसके बारे में ध्यान रखना है। यहाँ पर बात हो रही है ट्यूबरक्लोसिस के बारे में। तो ट्यूबरक्लोसिस बीमारी काफ़ी हद तक चर्चा में आ चुकी है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे द हिंदू का आर्टिकल है। चर्चा ये हो रही है कि जो बीसीजी वैक्सीन है, ये आप कह सकते हो कि काफ़ी पुरानी हो चुकी है, आज के टाइम पर भी इसका इस्तेमाल हो रहा है। क्यों? क्योंकि एक तरीके से यहाँ पर देखने को ये मिला, ये जो बीसीजी वैक्सीन है, बैसिल कैलमेट ग्यूरिन, ये जो वैक्सीन है ये आज के टाइम पर अवेलेबल देखने को मिली। साथ ही साथ यहाँ पर बताया गया ट्यूबरक्लोसिस से प्रिवेंट करती है, ट्यूबरक्लोसिस से यहाँ पर ये वैक्सीन बचाती हुई नजर आई।
अब यहाँ पर हम लोग इसके बारे में समझेंगे क्या है एग्जैक्टली यहाँ पर। ओके, एक इकलौती यहाँ पर ये एक लौती वैक्सीन है जो कि ट्यूबरक्लोसिस से बचा रही है। सबसे पहले हमें ट्यूबरक्लोसिस को समझना होगा, उसके बाद हम लोग इस वैक्सीन के बारे में जानेंगे। तो ट्यूबरक्लोसिस एक बीमारी है, आप कह सकते हो ये किससे होती है, एक बैक्टीरिया के थ्रू होती है, और वो बैक्टीरिया का नाम है माइकोबैक्टीरियम। तो इस माइकोबैक्टीरियम से ये ट्यूबरक्लोसिस हो जाता है। आप कह सकते हो ये जो माइकोबैक्टीरियम है ये अपनी दूसरी फैमिली से बिलोंग करता है, ये फैमिली का नाम है माइकोबैक्टीरिया के, इस फैमिली से बिलोंग करता है। इसके अंदर आपको 200 मेंबर देखने को मिलेंगे, उसमें से एक बैक्टीरिया ये है। और जो ये माइक्रोबैक्टीरिया है इसकी वजह से और भी बहुत सारी बीमारियाँ होती हैं। ट्यूबरक्लोसिस के अलावा बहुत सारी बीमारियाँ जैसे कि टीबी हो गया, लेप्रोसी हो गया, ये वाली बीमारियाँ भी देखने को मिलती हैं ह्यूमंस के अंदर और बहुत सारे एनिमल्स के अंदर। ओके, नाउ अब जो यहाँ पर ह्यूमंस की बात करें तो जो ट्यूबरक्लोसिस है यह उनके लंग्स को अफेक्ट करता है, उनके लंग्स को डायरेक्ट हर्ट आप कह सकते हो अफेक्ट करेगा और उनके लंग्स को बर्बाद करेगा, प्लस और भी बहुत सारे ऑर्गन्स को यहाँ पे अफेक्ट करता हुआ नजर आता है। अब जो ये ट्यूबरक्लोसिस है ये बहुत पुराना डिजीज़ है, ऐसा नहीं है कोई नई डिजीज़ है। ये पहली बार कब देखने को मिली थी पता है? इजिप्ट के अंदर लगभग 3000 बीसी पहले यहाँ पर देखने को मिली थी बीमारियाँ, तो बहुत पुरानी है। टीबी ये एक ट्रीटेबल है, क्यूरेबल डिजीज़ है, मतलब इसको सही किया जा सकता है, ऐसा नहीं है कि इसको सही नहीं किया जा सकता, सही है डेफिनेटली हो सकता है। अब बात करते हैं क्या ट्रांसमिट होता है ये। बिल्कुल ये फैलता है, पर्सन टू पर्सन फैलता है, ये हवा से फैल सकता है, ऐसा यहाँ पे बोला गया। मान लो दो व्यक्ति आपस में बहुत ज़्यादा कांटेक्ट में है, बहुत ज़्यादा पास में है, तो यहाँ पर कोई अगर छींकता है सामने वाला या फिर कुछ यहाँ पर उसके मुंह से थूक निकलता है, अगर दूसरे वाला व्यक्ति उस कॉन्टैक्ट में आता है तो उसको भी ये टीबी हो सकता है। कुछ इस प्रकार से यहाँ पर इस सिचुएशन देखने को मिलती है। जो ड्रॉपलेट्स हैं या फिर कफ हो गया, या आप छींकना तो छींकने के बाद ड्रॉपलेट निकल गए, या आपने खांसा तो उससे ड्रॉपलेट निकल गए, तो इससे आप लोग दूसरे व्यक्ति को भी इन्फेक्ट कर सकते हो। तो यह है फंडा ट्यूबरक्लोसिस का। तो ट्यूबरक्लोसिस फैलता हुआ भी नजर आता है। इसके कुछ लक्षण हैं। लक्षण क्या है देखो, कॉमन सिम्टम की अगर हम बात करें तो वो है चेस्ट पेन, आपके सीने में दर्द होगा, वीकनेस होगा, वेट लॉस होगा, फीवर होगा और रात में पसीना वगैरह भी आता है। अब बात करते हैं ट्यूबरक्लोसिस का लेकर दुनिया भर में क्या इंपैक्ट है। तो 2019 का डेटा है, 87% जो नए ट्यूबरक्लोसिस के केसेस हैं वो हम लोग को देखने को मिले थे 30 हाई टीबी बर्डन कंट्रीज़ के अंदर। मतलब 30 कंट्री ऐसी है जहां पर सबसे ज़्यादा ये ट्यूबरक्लोसिस के केसेस देखने को मिले और 8 कंट्रीज़ ऐसी हैं जहां पर दो तिहाई जो नए केसेस देखने को मिले हैं टीबी के। वो कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं? India, Indonesia, China, Philippine, Pakistan, Nigeria, Bangladesh, South Africa. तो इन कंट्रीज़ के अंदर सबसे ज़्यादा ट्यूबरक्लोसिस के केसेस जो नए केसेस हैं वो यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। इनफैक्ट इंडिया ने रिपोर्ट किया 1.8 मिलियन टीबी के केसेस जनवरी से लेकर दिसंबर के बीच में साल 2020 के अंदर। तो मतलब आप समझ सकते हो यहाँ पर कि कितने ज़्यादा केसेस निकलते हुए आ रहे हैं। अब इसका ट्रीटमेंट बताया गया बीसीजी वैक्सीन को। तो ये बीसीजी वैक्सीन क्या है, तो मैंने आपको फुल फॉर्म अभी बताया था। बीसीजी वैक्सीन को डेवलप किया है दो फ्रेंच मैन ने मिलकर, ठीक है। दो फ्रेंच मैन है, वो कौन कौन है, एक है एल्बर्ट कैलमेट और दूसरे है कैमले गुरेन। तो इन दोनों ने मिलकर इसको बनाया है।
आप कह सकते हो इन्होंने माइकोबैक्टीरियम के स्ट्रेन को एक तरीके से मॉडिफाई करके यहाँ पर इस वैक्सीन को बनाया। साथ ही साथ आप कह सकते हो कि ये जो बीसीजी वैक्सीन है इसको पहली बार इस्तेमाल किया गया था ह्यूमंस के लिए 1921 में, मतलब 100 साल हो चुके हैं इस वैक्सीन को, ठीक है, 100 साल पुरानी ये वैक्सीन है। इंडिया के अंदर जो ये बीसीजी है इसको पहली बार लाया गया था 1948 में और यहाँ पर ये हमारे नेशनल टीबी कंट्रोल प्रोग्राम का पार्ट बन चुका था। हमने इस वैक्सीन का काफ़ी हद तक इस्तेमाल किया है। उसके बाद आप कह सकते हो काफ़ी सारे यूज़ देखने को मिलेंगे। टीबी के अलावा भी बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ये टैकल करता है। उसके बाद बोला गया ये बहुत सारी कंट्रीज़ में इफेक्टिवली काम करता है, बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर इफेक्टिवली काम नहीं करती है। क्वेश्चन ये है ये जो बीसीजी वैक्सीन है ये कौन सी कंट्री में बिल्कुल सही तरीके से काम करती है? ये उन्हीं कंट्री में सही तरीके से काम करती है जो कंट्री इक्वेटर की इक्वेटर से काफ़ी हद तक दूर हैं। इक्वेटर वाला जो रीजन है जैसे मैंने अभी आपको बताया जहाँ पर सनलाइट डायरेक्ट पड़ती है, ठीक है, तो इक्वेटर के आसपास जो कंट्रीज पड़ेंगी, इक्वेटर के आसपास कौन कौन सी कंट्रीज पड़ती हैं? इंडिया, कीनिया, मालावी, ठीक है, ये सब पड़ती हैं। तो यहाँ पर क्या है कि इन कंट्रीज़ के अंदर ज़्यादा इफेक्टिव यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा नहीं, ये टीबी का जो वैक्सीन है इस, इसकी इफिकेसी ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगी। अब इक्वेटर से दूर कौन कौन सी कंट्रीज़ है? यूके, नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क, ये इन कंट्रीज़ के अंदर जो बीसीजी वैक्सीन है वो काफ़ी अच्छी से वर्क कर सकती है, ऐसा यहाँ पर बोला गया, ठीक है। तो I hope आपको क्लियर हो गया। साथ ही साथ यहाँ पे बोला गया बहुत सारे इनिशिएटिव्स चलाए जाते हैं ट्यूबरक्लोसिस को कम करने के लिए। दुनिया भर में बहुत सारे एफर्ट्स लगाए जाते हैं, जैसे कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च कर रखा है अपना एक इनिशिएटिव कि जित, जितना भी यहाँ पर ट्यूबरक्लोसिस है उसको फाइंड करो, ट्रीट करो और ख़त्म करो। उसके बाद आप कह सकते हो इंडिया भी बहुत सारे एफर्ट लगाता है। इंडिया का एक प्लान है नेशनल स्ट्रेटेजिक प्लान, जो कि यहाँ पर ट्यूबरक्लोसिस को ख़त्म करने में पूरी तरह से मदद करता है। उसके बाद आज के टाइम पर दो वैक्सीन है, एक है वीपीएम और दूसरी है एमआईपी, माइकोबैक्टीरियम इंडस प्राणी। इसको डेवलप किया गया है ताकि हम लोग टीबी को आइडेंटिफाई कर सकें। प्लस यहाँ पर ये जो वैक्सीन है आपको अंडर क्लिनिकल ट्रायल के अंदर देखने को मिल जाएंगी, फेज थ्री ट्रायल के अंदर है, अभी पूरी तरह से वर्किंग में नहीं आई है। तो अभी और वैक्सीन के ऊपर काम किया जा रहा है, उसको लेकर इस आर्टिकल में डिस्कशन किया गया। नाउ बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ जो अगला आर्टिकल है वो आपका इंटरनेशनल रिलेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है, और जो इंटरनेशनल रिलेशंस है वो आपका जीएस पेपर टू के अंदर आता है, तो इसके बारे में ध्यान रखना है। यहाँ पर चर्चा हो रही है इंडिया और क्रोएशिया के रिलेशंस के बारे में। तो यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाओगे, एक Indian Express का आर्टिकल है, चर्चा हो रही है कि अभी हाल ही में क्या हुआ, जो फॉरेन मिनिस्टर हैं इंडिया के और क्रोएशिया के, इनके बीच में एक मीटिंग हुई है और दोनों कंट्रीज़ ने मिलकर फोकस ये किया कि ये दोनों मिलकर कुछ मतलब कुछ टॉपिक्स के ऊपर साथ में मिलकर काम करने वाली, जैसे कि इंडो पैसिफिक का जो इशू है उस इशू के ऊपर दोनों कंट्रीज़ मिलकर काम करेंगी। प्लस अफगानिस्तान के अंदर जो आज के टाइम पर दिक्कतें क्रिएट हो रही हैं वहाँ पर दोनों कंट्रीज़ मिलकर काम करेंगी, या फिर जो टेररिज्म है, ठीक है, आतंकवाद है, उससे लड़ाई करने में यहाँ पर ये दोनों कंट्रीज़ मिलकर काम करेंगी। कुछ यहाँ पर ये टॉपिक्स शेयर करे गए इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में, इन दोनों के फाइनेंस मिनिस्टर के बीच में। क्वेश्चन ये है, ये क्रोएशिया की लोकेशन कहाँ पर है? तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये है इंडिया का मैप, ये है हमारा महान भारत, और इंडिया के कंपैरिजन में आप जाओगे इधर वेस्टर्न साइड पर तो आपको क्रोएशिया ऊपर की साइड ये देखने को मिल जाएगा, ये है क्रोएशिया। ओके, यहाँ पर लोकेशन ध्यान रखना।
इधर आपको एड्रियाटिक सी देखने को मिलेगा, एड्रियाटिक सी भी चर्चा में है, ठीक है। यहाँ पर आप देख पाओगे ये क्रोएशिया हो गया, कैपिटल इसकी ज़गरेब हो गई। यहाँ पर आपको ये एड्रियाटिक सी देखने को मिल जाएगा, इसके थ्रू यहाँ पर एंट्री है। इधर आपको गल्फ ऑफ वेनिस देखने को मिल जाएगा, ये गल्फ बना हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं मीटिंग के अंदर क्या क्या डिस्कशन हुआ है। मीटिंग के अंदर डिस्कशन हुआ जो टूरिज्म है, आज के टाइम पर एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है और दोनों कंट्रीज़ को मिलकर अपने टूरिज्म को बढ़ाना पड़ेगा। और टूरिज्म को बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा, दोनों कंट्रीज़ को अपनी एयर कनेक्टिविटी को एक्सपेंड करना पड़ेगा। तो दोनों कंट्रीज़ एयर कनेक्टिविटी को बढ़ाएंगी ताकि इनके कंट्रीज़ के अंदर टूरिज्म भी बढ़े। प्लस यहाँ पर बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर आने वाली हैं दोनों कंट्रीज़ को लेकर। आप कह सकते हो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ है दोनों कंट्रीज़ के पास। किस किस सेक्टर के अंदर, फार्मास्यूटिकल्स के अंदर, डिजिटल और इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के अंदर, जैसे चाहे वो रेलवेज हो गया, चाहे वो मेडिसिन वाला सेक्टर हो गया, तो इन सब सेक्टर के अंदर दोनों कंट्रीज़ मिलकर काम करेंगी। प्लस और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं म्यूचुअल इंटरेस्ट को लेकर, जैसे कि यूरोपियन और इंडिया के रिलेशंस हो गए, ठीक है। अफगानिस्तान के अंदर यहाँ पर किस प्रकार से सिचुएशन को संभाला जा सकता है उसको लेकर यहाँ पे दोनों कंट्रीज़ मिलकर इन्होंने यहाँ पर बातचीत करी। उसके बाद कोविड से कैसे रिकवर किया जा सकता है उसको लेकर यहाँ पर बातचीत करी गई है। तो इन सब टॉपिक्स के ऊपर यहाँ पर इस मीटिंग के अंदर चर्चा हुई है। अब बात करते हैं हम लोग इंडिया और क्रोएशिया के रिलेशंस के बारे में। तो जो क्रोएशिया है एक इंपॉर्टेंट सेंट्रल यूरोपियन कंट्री है, ठीक है। इसकी लोकेशन की अगर हम बात करें तो मैंने आपको दिखाया इसकी लोकेशन कहाँ पर है। इसकी location Adriatic sea coast line के साइड साथ में आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर ये क्रोएशिया है, ठीक है। इसकी बहुत सारी कंट्रीज आपको इर्द गिर्द देखने को मिलेंगी, स्लोवानिया, हंगरी, सर्बिया और इधर बोस्निया भी देखने को मिल जाएगा। ओके, नाउ अब हम बात करते हैं इंडिया और क्रोएशिया के जो रिलेशंस हैं वो कोई नए नहीं है, बहुत पुराने रिलेशन है। जब पहले युगोस्लाविया हुआ करता था ना, तब के रिलेशन यहाँ पर हैं इंडिया और क्रोएशिया के। युगोस्लाविया टूटा, ठीक है, युगोस्लाविया डिसइंटीग्रेट हुआ। डिसइंटीग्रेट होने के बाद इसने बहुत सारी कंट्रीज़ को जन्म दिया, ठीक है। बहुत सारी कंट्रीज़ इसमें से निकल कर आई, जैसे Bosnia, Herzegovina, Croatia, Macedonia, Montenegro, Serbia, Slovenia. तो क्रोएशिया भी यहाँ पर निकल कर आया युगोस्लाविया से, आपको ध्यान देना है। और जो इंडियन प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू जी, साथ ही साथ युगोस्लाविया के प्रेसिडेंट थे जोसेफ ब्रोस। तो यहाँ पर आप कह सकते हो इन दोनों का मेन फोकस ये था कि ये लोग नॉन अलाइन मूवमेंट को ज्वाइन ना करें। नॉन अलाइन मूवमेंट क्या था, आप कह सकते हो ये कोल्ड वॉर चला था। कोल्ड वॉर किस किस के बीच में था, यूएसए के बीच में था और यूएसएसआर के बीच में था, सोवियत यूनियन के बीच में। तो यहाँ पर बहुत सारी यूएसए चाहता था हमें सपोर्ट करें, यूएसएसआर चाहता हमें सपोर्ट करें। इंडिया ने बोला हम नॉन अलाइन है, हम किसी को सपोर्ट नहीं करने वाले, किसी के साथ नहीं मिलेंगे। तो यहाँ पर आप कह सकते हो युगोस्लाविया के प्रेसिडेंट ने भी इस चीज़ को फॉलो किया था, नॉन अलाइन मूवमेंट की तरफ यहाँ पर ये कंट्रीज बढ़ी थी। ओके, नाउ बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल अगेन हेल्थ पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होने वाला है और ये भी जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बात हो रही है ईट राइट स्टेशन सर्टिफिकेशन के बारे में। तो इंडिया का जो पहला ईट राइट स्टेशन था वो था मुंबई। ओके, अब यहाँ पर ईट राइट स्टेशन का मतलब क्या है आप देख पाओगे अभी क्यों चर्चा में, क्योंकि हाल ही में चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन को यहाँ पर ये सर्टिफिकेशन मिल चुका है, उसको यहाँ पर ये अवार्ड दे चुके हैं, फाइव स्टार अवार्ड मिल चुका है ईट राइट स्टेशन सर्टिफिकेशन का। ओके, यहाँ पर आप कह सकते हो ये भारत के अंदर पांचवा स्टेशन है जिसको यहाँ पर रिकग्निशन प्राप्त हुआ।
बाकी चार स्टेशन कौन कौन से हैं? तो वो है Anand Vihar terminal, Chhatrapati Shivaji terminus, Mumbai central railway station, Vadodara railway station. तो इन सबको यहाँ पर ये ईट राइट सर्टिफिकेशन मिल चुका है। और यहाँ पर मुंबई सेंट्रल को सबसे पहली बार यहाँ पर ये ईट राइट मिला था, तो आपको ध्यान रखना है इंडिया का पहला ईट राइट स्टेशन कौन सा था, वो था मुंबई सेंट्रल। अब ईट राइट का मतलब क्या है? देखो, ईट राइट स्टेशन सर्टिफिकेशन कौन देता है, ये अवार्ड कौन देता है? वो देता है एफ एस एस आई। आपने ज़रूर इसका नाम सुना होगा, हर प्रोडक्ट के ऊपर, ज़्यादातर प्रोडक्ट के ऊपर एफ एस आई का साइन आपको देखने को मिलेगा, food safety standard authority of India का। ठीक है, अब यहाँ पर क्या है, ये सर्टिफिकेशन यही देते हैं बहुत सारे रेलवे स्टेशन को। आज के टाइम पर पांच रेलवे स्टेशन है जिनको ये सर्टिफिकेशन मिल चुका है। अब उन रेलवे स्टेशन को ये सर्टिफिकेशन मिलेगा जो कि यहाँ पर अपने पैसेंजर के, अपने पैसेंजर को सेफ फूड प्रोवाइड करवाएंगे, एक अच्छा स्वादिष्ट पौष्टिक खाना प्रोवाइड करवाएंगे। उन्हीं स्टेशन को यहाँ पर ये आप कह सकते हो सर्टिफिकेशन मिलता है, तो इसके बारे में ध्यान रखना। नाउ ये जो एफ एस एस आई है ये एक ऑटोनॉमस स्टैट्यूटरी बॉडी है जिसको बनाया गया था फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड एक्ट 2006 के अंडर में, तो आपको ध्यान देना है। उसके बाद ईट राइट मूवमेंट की अगर हम बात करें तो एक ईट राइट मूवमेंट भी चला था, ये भी इनिशिएटिव एफ एस एस आई का ही था। इसमें मेन फोकस ये किया गया था कि लोगों को एक तरीके से अच्छा खाना मिले, लोगों को एक तरीके से हेल्थी फूड मिले, ठीक है, सस्टेनेबल फूड मिले सब इंडियंस को। और इसी वजह से यहाँ पर एक टैगलाइन चलाई गई थी ईट राइट मूवमेंट के अंदर में, उस टैगलाइन का नाम था सही भोजन बेहतर जीवन। ओके, उसके बाद आप कह सकते हो इसको अलाइन किया गया towards the national health policy 2017 के थ्रू। यहाँ पे आप कह सकते हो बहुत सारे और भी प्रोग्राम्स वगैरह लाए गए, बहुत सारे प्रोग्राम्स को एक तरीके से प्रमोट किया गया, जैसे आयुष्मान भारत, पोषण अभियान, एनीमिया मुक्त भारत, स्वच्छ भारत मिशन। तो इन सब का मेन फोकस क्या है कि अच्छा खाना प्रोवाइड करवाओ और बीमारियों से मुक्त करवाओ हमारे भारत को, ठीक है। तो यहाँ पर मेन फोकस ये रहा है। प्लस यहाँ पर जो ये ईट ईट राइट स्टेशन वाला है, तो ये स्टेशन को प्रोवाइड किया है, जो स्टेशन अच्छा खाना प्रोवाइड करवाएगा अपने पैसेंजर्स को, उनको ये अवार्ड दिया गया है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। उसी प्रकार के और भी बहुत सारे इनिशिएटिव्स चलाए जाते हैं, जैसे कि state food safety index, eat right award, eat right मेला। तो ये बहुत सारे और भी इनिशिएटिव है जो कि सरकार चलाती है यहाँ पर कि अच्छा खाना हम लोग प्रोवाइड करवाएंगे लोगों को और लोगों की हेल्थ भी यहाँ पर अच्छा रहने वाली है। उसके बाद बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल इकोनॉमी पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होने वाला है और अगेन इंपॉर्टेंट है तो इकोनॉमी आता है हमारा जीएस पेपर थ्री के अंदर। यहाँ पर चर्चा हो रही है अकाउंट एग्रीगेटर सिस्टम के बारे में। तो ये अकाउंट एग्रीगेटर सिस्टम क्या है इस आर्टिकल में हम लोग समझेंगे। तो हुआ क्या है, अभी हाल ही में आठ मेजर बैंक से, बैंक्स के नाम मैंने यहाँ पर लगाना भूल गया हूँ, आठ बैंक है जिन्होंने मिलकर इस अकाउंट एग्रीगेटर नेटवर्क को ज्वाइन किया है। अब यहाँ पर ये क्या होगा, ये आपस में अपना जो एक कस्टमर का फाइनेंशियल डेटा है उसको शेयर कर सकती हैं। मतलब यह है, मान लो आप किसी बैंक से, किसी ए बैंक से ये लोन लेने गए, ठीक है, आपने देखा यहाँ पर इंटरेस्ट जो है आपको एक तरीके से कम चुकाना पड़ रहा है, ठीक है। उसके बाद आप बी बैंक से लोन गए, आपने देखा इंटरेस्ट यहाँ पर और भी कम चुकाना पड़ रहा है, सी से लोन देने गए तो आप कहोगे यहाँ पर इंटरेस्ट और भी कम चुकाना पड़ रहा है, ठीक है। तो मतलब क्या है, सबसे कम किसमें चुकाना पड़ रहा है, इसमें, तो आप यहाँ से ऑब्वियसली बात है लोन लोगे, लेकिन क्या होगा फिर ये आपकी इन्फॉर्मेशन मांगेगी, सारी इन्फॉर्मेशन मांगेगी, ठीक है, आपका कॉल दूसरे बैंक में अकाउंट है या नहीं है, दूसरा बैंक में पैसा है या नहीं है। तो क्या होगा, दूसरा बैंक यानी कि ये जो आठ बैंक है, ये आठ बैंक का नाम मैं आपको कल बता दूंगा, ठीक है।
अभी मैंने यहाँ पर आठ बैंक के नाम नहीं लिखे हैं। तो ये जो आठ बैंक हैं, इन सब बैंक ने क्या करा, आपस में टाई अप कर लिया है कि ये लोग अकाउंट एग्रीगेटर की तरह काम करेंगे। मतलब जो इन्फॉर्मेशन होगी एक बैंक के पास, मान लो इस व्यक्ति का अकाउंट है एसबीआई के अंदर, प्लस इस व्यक्ति का अकाउंट फेडरल बैंक में भी है। By the way SBI Federal दोनों आठ बैंकों के अंदर हैं। तो यहाँ पर आप कह सकते हो इस व्यक्ति का अकाउंट एसबीआई में भी और फेडरल में भी है। तो यहाँ पर इसने बोला कि यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो ये बैंक्स हैं ये आपस में इस व्यक्ति को लेकर इन्फॉर्मेशन को शेयर कर सकती हैं। तो इसी को लेकर ये अकाउंट एग्रीगेटर बनाया गया है। तो आपको ध्यान देना है। अब आपका यहाँ पर एक क्वेश्चन ये भी होगा कि ये जो अकाउंट एग्रीगेटर है, ठीक है, अब चलो मान लो यहाँ पर एस बी आई है और फेडरल बैंक है, आपस में यहाँ पर क्या कर रही हैं, ये क्या कर रही हैं, ये आपस में जो कस्टमर है उसका डेटा को शेयर कर रही हैं। लेकिन क्या हुआ कि इन दोनों के बीच में अगर यहाँ पर डेटा शेयर करने के लिए क्या होगा, यहाँ पे प्रोसेस तो बहुत लंबा हो जाएगा, तो इस प्रोसेस के लिए बीच में एक कंपनी को खड़ा कर दिया है जिसको बोला गया है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी, ठीक है, non non banking financial institution NBFC आपको ये देखने को मिल जाएगा। तो ये एनबीएफसी होगा, इसके पास सारी इन्फॉर्मेशन होगी, इस बैंक की भी इन्फॉर्मेशन होगी, इस बैंक की भी इन्फॉर्मेशन होगी इस कस्टमर को लेकर। तो ये बैंक चाहे तो इस कस्टमर की इन्फॉर्मेशन, फेडरल बैंक वाली इन्फॉर्मेशन यहाँ से निकाल सकता है। तो इस पर्टिकुलर बॉडी के पास सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। तो इसी चीज़ को लेकर यह बातचीत करी गई है। यहाँ पर एक बैंक एक तरफ होगा फाइनेंस इन्फॉर्मेशन प्रोवाइडर और दूसरी तरफ होगा इन्फॉर्मेशन यूज़र। मतलब एक आपका जहाँ पर भी आप लोन वगैरह ले रहे हो तो वो इन्फॉर्मेशन यूज़ करेगा और दूसरा यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइडर होगा जो कि इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा। ये सब होगा आपके कंसेंट की वजह से, मतलब जब तक आप यहाँ पर परमिशन नहीं दोगे कि हाँ मेरा डेटा शेयर किया जाए तब तक नहीं होगा। तो आपकी यहाँ पर परमिशन ज़रूरी है, इससे फ्रॉडनेस वगैरह कम होगा और आप कह सकते हो बैंकिंग भी आपस में काफ़ी हद तक ये बढ़कर निकल कर आ रहे हैं। इनका ये आपस में कॉपरेशन है जो कि काफ़ी हद तक हेल्प करता हुआ नज़र आने वाला है। उसके बाद यहाँ पे हम लोग अगले आर्टिकल की तरफ बात करेंगे। अगला आर्टिकल इंटरनेशनल रिलेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और इंटरनेशनल रिलेशंस स्टैंड करता है जीएस पेपर टू के अंदर, तो इसके बारे में ध्यान रखना। यहाँ पर चर्चा हो रही है सिम्बेक्स 2021 के बारे में। ये एक एक्सरसाइज है, एक अभ्यास है। तो यहाँ पे हमने लोगों ने देखा कि हाल ही में इंडिया और सिंगापुर के बीच में एक अट्ठाईसवां एडिशन हुआ है, ट्वेंटी एट्थ एडिशन हुआ है सिम्बेक्स एक्सरसाइज का। सिम्बेक्स की फुल फॉर्म है Singapore India maritime bilateral exercise, ठीक है। तो ये अभ्यास हुआ है। ये आप देख पाओगे द हिंदू का आर्टिकल है, इंडिया सिंगापुर ने तीन दिन का अभी अपना नेवल अभ्यास यहाँ पे पूरा किया है। अब आपको ध्यान देना है ये जो सिम्बेक्स एक्सरसाइज है इसका ये अट्ठाईसवां एडिशन है, मतलब बहुत साल पहले से हम लोग इसको एक तरीके से कंडक्ट करते हुए आ रहे हैं। बिल्कुल इसको शुरुआत हुई थी 1994 में। सिम्बेक्स जो है इंडिया नेवी का एक लॉन्गेस्ट बायलेटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज रहा है किसी भी फॉरेन नेवी के साथ। यहाँ पे अगर हम बात करें जो अट्ठाईसवां एडिशन यहाँ पर सिम्बेक्स का देखने को मिला और यहाँ पे एक तरीके से ये कहाँ पे हुआ, ये हुआ साउथ चाइना सी वाले एरिया के अंदर और आप कह सकते हो कि ये हमने कंडक्ट करवाया है सिंगापुर के साथ, ठीक है। तो सिंगापुर के साथ ये एक्सरसाइज होने वाली है, मतलब ये एक्सरसाइज हुई है, तो आपको ध्यान रखना है सिंगापुर के साथ सिम्बेक्स एक्सरसाइज भारत की होती है। उसके बाद और भी बहुत सारी एक्सरसाइज जो है यहाँ पर बहुत सारे अभ्यास करता है भारत सिंगापुर के साथ। एक है बोल्ड कुरुक्षेत्र, वो आर्मी की एक्सरसाइज होती है।
दूसरा है जॉइंट मिलिट्री ट्रेनिंग, ये एयरफोर्स की एक्सरसाइज है। तीसरा है ट्राइलेटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज सिमटेक्स, ये आप कह सकते हो थाईलैंड के साथ करता है, तो आपको ध्यान देना है। ये कुछ एक्सरसाइज हैं जो कि यहाँ पर हम लोग सिंगापुर के साथ कंडक्ट करते हैं और सिम्बेक्स भी सिंगापुर के साथ कंडक्ट करते हैं, तो वन डे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से आर्टिकल इंपॉर्टेंट हो सकता है। ओके, नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। आई होप गाइस आप सभी लोगों को सारे आर्टिकल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, अपने नोट्स वगैरह आप प्रिपेयर करना चाहो तो प्रिपेयर कर सकते हो। नाउ मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।